देखिए बच्चों, हम लोग चैप्टर नंबर फोर के जो प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, इनको सॉल्व कर रहे हैं। तो अभी तक हमने कितने क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है? तो दो क्वेश्चंस हम लोग सॉल्व कर चुके हैं और इस वीडियो में हम लोग कौन सा क्वेश्चन देखेंगे? क्वेश्चन नंबर थ्री, ठीक है? तो चलिए सब लोग टेक्स्ट बुक ओपन कर लीजिए और आ जाइए पेज नंबर वन पर। तो देखिएगा यहाँ पर क्या दिया है कि from the following transaction prepare necessary ledger accounts in the books of Vinay and balance the same. यानी कि हमें क्या करना है, यहाँ पे जो भी ट्रांजेक्शन दिए गए हैं, बराबर, तो इन ट्रांजेक्शन के लिए हमें यहाँ पे लेजर अकाउंट प्रिपेयर करना है। Only ledger account. Journal entry pass करने बोला है क्या क्वेश्चन में? नहीं। अगर बोला रहता है कि जर्नल एंट्री पास करो तो हम लोग यहाँ पे पहले जर्नल करते उसके बाद से लेजर करते, लेकिन यहाँ पे बस बोला गया है कि लेजर अकाउंट बनाइए, तो हम लोग ना यहाँ पे लेजर अकाउंट ही बनाएंगे, ठीक है। तो चलो मैं आपको बताती हूँ कैसे करना है। तो देखो बच्चों, आप लोग को कई जगह पे सिखाया होगा कि पहले आप जर्नल करो, यानी जो भी ट्रांजैक्शन दिए गए हैं पहले आप उसका जर्नल करो फिर जाके लेजर करना। तो आप वैसे भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप चाहते हो डायरेक्टली करना तो वैसे भी आप लोग कर सकते हो, ठीक है। तो चलो मैं आपको डायरेक्टली ही बताने वाली हूँ। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि कौन-कौन से अकाउंट्स आपको यहाँ पर प्रिपेयर करने हैं। तो ये आपको कैसे पता चलेगा? तो जब आप ये ट्रांजैक्शंस को पढ़ोगे ना, तब आपको समझ में आएगा कि कौन-कौन से अकाउंट्स हमको प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। तो ध्यान से देखते जाइए अपनी टेक्स्ट बुक में। पहला ट्रांजेक्शन देखो बच्चों क्या दिया है कि started business with cash rupees ten thousand, ठीक है। तो देखो जब भी हम लोग बिजनेस को स्टार्ट करते हैं मतलब कैश के साथ, तो उसकी एंट्री क्या होती है? यहाँ पे कौन-कौन से दो अकाउंट्स आते हैं? तो पहला तो आपका कैश अकाउंट आता है, दूसरा आपका क्या आता है, कैपिटल अकाउंट आता है, ठीक है। तो देखो जितने भी अकाउंट्स रहते हैं ना, सभी के लिए हमें लेजर बनाना रहता है। तो यहाँ पे दो अकाउंट हमें मिल चुके हैं, पहला कैश अकाउंट, दूसरा हमें बनाना पड़ेगा कैपिटल अकाउंट। तो देखिए आप क्या करेंगे, मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे लिखिएगा पहले तो in the books of, in the books of Vinay, ठीक है। लेजर अकाउंट्स बना रहे हैं ना, यहाँ पे लिख देंगे हम लोग लेजर अकाउंट्स, ठीक है ना। तो पहला अकाउंट किसके लिए बनाओगे? कैश अकाउंट के नाम से आप लोग पहला अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। और बाकी तो फॉर्मेट कैसा रहेगा आप जानते ही हैं। पेज को ऐसे फोल्ड कर देना, बीच वाली लाइन खींचना, इधर चार कॉलम्स बनाना, इधर चार कॉलम्स, ठीक है। Date particulars J F amount, date particulars J F amount, ठीक है। और इधर लिखना है डेबिट, इधर लिखना है क्रेडिट, ठीक है। तो ये हो गया आपका पहला अकाउंट। दूसरा कौन सा बोला था मैंने? कैपिटल ना, तो यहाँ पर अभी आपको लिखना है कैपिटल अकाउंट। मेरे साथ साथ ना आप लोग भी करते जाइए। फिर फॉर्मेट कैसा रहेगा आप जानते ही हैं, बराबर। तो दो अकाउंट तो हो चुके। चलो अभी अगला ट्रांजेक्शन देखते हैं। तो देखो वहां पे क्या लिखा है कि bought goods from Vikas rupees three thousand. तो यहाँ पे कौन कौन से दो अकाउंट्स आएंगे? तो देखो हमने क्या किया है, सामान खरीदा है। किसके पास से खरीदा है? तो विकास के पास से खरीदा है। तो खरीदने का मतलब क्या, परचेज है ना। तो यहाँ पे परचेज अकाउंट आएगा। तो तीसरा अकाउंट हम लोग किस, मतलब किस नाम से बनाएंगे, परचेज अकाउंट नाम से बनाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम लोग बना देते हैं परचेज अकाउंट।
ठीक है? और वो जो गुड्स हमने खरीदा है ना बच्चों, वो कैसे खरीदा है? क्रेडिट पे खरीदा है। मुझे कैसे समझा? क्योंकि वहाँ पे ना सामने वाले पर्सन का नाम लिखा है, जिससे भी हमने गुड्स खरीदा है उसका नाम लिखा हुआ है, इसका मतलब हमने वो क्रेडिट पे ही खरीदा, ठीक है? तो जब भी हम लोग क्रेडिट पे खरीदते हैं तो उसकी एंट्री क्या होती है? जब भी हम लोग एंट्री करते हैं तो सामने वाले पर्सन का नाम आता है ना, यानी कि विकास का अकाउंट भी यहाँ पर आएगा। और अगर विकास का अकाउंट आ रहा है यानी उसके लिए भी हमें सेपरेट लेजर बनाना पड़ेगा, ठीक है? तो अगला लेजर अकाउंट आप किस नाम से बनाओगे? तो विकास अकाउंट नाम से, ठीक है? चलो हम इधर लिखते हैं विकास अकाउंट्स, ठीक? ये अकाउंट तो पहले से लिखा ही है। फिर अगला ट्रांजेक्शन यहाँ पर देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। देखो यहाँ पे 9 तारीख का ट्रांजेक्शन, उसमें क्या दिया है कि सोल्ड गुड्स टू भूषण। देखो हमने क्या किया, सामान बेचा है किसको, भूषण को बेचा है, ठीक है? तो सामान बेचने का मतलब यहाँ पे कौन कौन से अकाउंट्स आएंगे, तो पहला तो आपका सेल्स अकाउंट आ जाएगा, राइट? तो यहाँ पे अगला अकाउंट हम लोग किसके लिए बनाएंगे स्टूडेंट्स, तो सेल्स अकाउंट नाम से बनाएंगे, है ना? और ये जो सामान हमने बेचा है ना, वो कैसे बेचा है पता है आप लोगों को, वो हमने क्रेडिट पे बेचा है। और अगर हम लोग क्रेडिट पे बेचते हैं तो सामने वाले पर्सन का नाम आता है कि नहीं? जी बिल्कुल आता है। तो इसके लिए भूषण का अकाउंट भी हमें यहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखते हैं भूषण अकाउंट, ठीक है? फिर लास्ट में किसका अकाउंट बनेगा, तो चलो एक बार पढ़ते हैं तो समझेगा हमें। देखो 12 तारीख का, मतलब 12 तारीख का ट्रांजेक्शन क्या दिया है कि paid to Vikas on account rupees one thousand six hundred. तो यहाँ पे देखो बच्चों विकास का नाम आया है, तो विकास का अकाउंट तो हम लोग ऑलरेडी बना चुके हैं, तो दोबारा से बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। फिर अगला ट्रांजेक्शन है कि received on account from Bhushan, तो भूषण का भी हमने यहाँ पे अकाउंट बना लिया है, ठीक है। उसके बाद क्या है, कैश परचेज कैश सेल्स, तो कैश अकाउंट भी हमने बनाया है ना, तो इसके लिए भी आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लास्ट में देखो क्या है, पेड वेजेस, तो वेजेस अकाउंट यहाँ पर आएगा, बराबर। तो वेजेस अकाउंट हमने बनाया है क्या, नहीं बनाया ना, यानी कि अगला लेजर हम लोग वेजेस अकाउंट नाम से बनाएंगे। तो यहाँ पे लिख देते हैं वेजेस अकाउंट, समझे। तो बस इतने ही अकाउंट्स आएंगे, आप लोग देख सकते हो हमने इस तरीके से ये लेजर अकाउंट बना लिया है। चलिए अभी हम लोग एक एक करके पोस्टिंग करते हैं। तो कैसे होगा देखो, हम लोग डायरेक्टली करने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा, आपका दिमाग इधर उधर है तो सबको इधर लाओ, ठीक है, कॉन्सेंट्रेट करो। देखो पहला क्या है यहाँ पे, एक तारीख का transaction, started business with cash rupees ten thousand. आपको वो रूल याद है ना, एक बार फिर से रिवीजन करवा देती हूँ, सुनो, बार बार बताऊंगी ना तो आपको याद हो जाएगा, फिर एग्जाम के टाइम पे भूलोगे नहीं। असेट्स एक्सपेंसेस बढ़ते हैं तो डेबिट करो, और अगर ये कम होते हैं तो क्रेडिट करो, ठीक है। फिर रेवेन्यू कैपिटल एंड लाइबिलिटी, अगर ये बढ़े तो क्रेडिट करने का, और अगर ये कम हुए तो डेबिट करने का, ठीक है। तो यहाँ पर देखो बच्चों हो क्या रहा है, started business with cash rupees ten thousand, यानी बिजनेस स्टार्ट किया टेन थाउजेंड के साथ। तो इसकी एंट्री क्या होगी, सोचिए जरा, अपने दिमाग में ही सोचिएगा। जब भी हम लोग बिजनेस को स्टार्ट करते हैं कैश के साथ तो इसकी एंट्री क्या होती है, तो बिजनेस के अंदर कैश आता है, यानी कि कैश अकाउंट यहाँ पर क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा, ठीक है। और फिर यहाँ पे क्रेडिट क्या होगा, तो कैपिटल अकाउंट जो है वो क्रेडिट हो जाएगा। यानी इसकी एंट्री क्या होगी, देखो मैं आपको और यहाँ पे लिख करके बताती हूँ, ऐसे करके होगा ना, cash account debit to capital account, ऐसे ही तो होता है। आप चाहो तो वर्किंग नोट में ना इस तरीके से कर सकते हैं, अपनी नोटबुक में आप, आप चाहो तो ऐसे करके जनरल एंट्री पास करके आ, मतलब आप कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा एंट्री, राइट, ऐसे ही तो होगा ना। तो देखो अभी इसकी पोस्टिंग हम लोग यहाँ पर करने वाले हैं लेजर अकाउंट के अंदर। तो कैसे करेंगे, देखो यहाँ पे पहला अकाउंट कौन सा आया है, कैश अकाउंट आया ना, तो आपको आ जाना है कैश अकाउंट में, डेबिट में कि क्रेडिट में। तो देखो ये कैश अकाउंट किधर आया है बच्चों, डेबिट साइड में आया ना, इसके लिए आपको डेबिट में आ जाना है, ठीक है। और यहाँ पे आप लोग डालिएगा डेट, तो कितना तारीख है, 2019 जनवरी है ना, 2019 और जैन 1, ठीक है, 1 जनवरी का ये ट्रांजेक्शन है। तो आपको क्या करना है, डेबिट में आ जाना है और यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, तो देखिए इसके साथ कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, कैपिटल ना, तो यहाँ पर आपको लिखना है टू कैपिटल अकाउंट, ठीक है, टू कैपिटल अकाउंट। और इसका अमाउंट कितना है, तो ये भी आप देख लो, इसका अमाउंट है टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे बच्चों, टेन थाउजेंड लिख देंगे, ठीक है, समझे कि नहीं, इतनी बातें आपको समझ में आई ना। अभी नेक्स्ट आ जाइए, अगला यहाँ पर आ, कौन सा अकाउंट है बच्चों, कैपिटल अकाउंट है। तो अब आपको क्या करना है, कैपिटल अकाउंट में आ जाना है। कौन से साइड आओगे, तो देखो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है। और फिर क्या लिखना है, पहले तो यहाँ पे डेट डाल दीजिएगा 2019, अच्छे से डेट वगैरह डालने का, यहाँ पे लिखो जैन और एक तारीख, ठीक है। तो एंट्री कैसे करोगे, तो देखो यहाँ पे कैपिटल के साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, कैश अकाउंट डेबिट हुआ है ना, तो यहाँ पे आप क्या लिखोगे, बाय कैश अकाउंट, देखो ऐसे बाय कैश अकाउंट, ठीक है। और इसका अमाउंट कितना है, टेन थाउजेंड, तो यहाँ पर आप लोग लिख दीजिएगा टेन थाउजेंड। तो यहाँ पर देखिएगा पहले ट्रांजैक्शन के लिए जो भी पोस्टिंग करनी थी वो हमने कर दी। सिंपल था कि नहीं बताओ, जितने अकाउंट आए रहेंगे उतने अकाउंट में जाने का और जाकर के पोस्टिंग कर देने का बस, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगला ट्रांजैक्शन देखो बच्चों, यहाँ पे क्या दिया गया है कि bought goods from Vikas rupees three thousand, यानी कि विकास के पास से हमने सामान खरीदा तीन हजार रुपए का। तो इसकी एंट्री क्या होगी, जनरल एंट्री सोचिए जरा, अगर हम लोग सामान खरीद रहे हैं तो परचेज हमारे लिए क्या हो जाएगा, एक्सपेंस हो जाएगा। ये परचेज था ना, एक मिनट, परचेज, हाँ परचेज अकाउंट यहाँ पर है, ठीक है। तो परचेज हमारे लिए क्या होता है बच्चों, एक्सपेंस होता है, यानी कि परचेज अकाउंट को डेबिट करेंगे, ठीक है। और ये सामान हम क्रेडिट पे खरीद रहे हैं, किससे, विकास से, तो विकास के अकाउंट को हमें करना होगा क्रेडिट। मतलब एंट्री कैसे आएगी सुनिए ध्यान से, कितने तारीख का एंट्री है, छह तारीख का है ना, तो देखो यहाँ पे लिखेंगे छः, परचेज अकाउंट डेबिट, ठीक है। देखो अगर आप ये वर्किंग नोट में कर रहे हैं ना तो आपको पूरा ऐसे लिखने की जरूरत नहीं है, पूरा नरेशन वगैरह जैसे हम लोग चैप्टर नंबर थ्री में करते थे वैसे मत लिखो, बस ऐसे वर्किंग नोट में ना आपके समझने के लिए आप लोग कीजिए, ठीक है। Purchase account debit to Vikas account, बराबर इस तरीके से हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पे दो अकाउंट्स आए हैं, पहला तो परचेज, दूसरा विकास। तो परचेज अकाउंट में आप लोग आ जाइए और यहाँ पे देखो परचेज अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको आ जाना है डेबिट साइड में। और यहाँ पे पहले तो आप लोग डेट डालिएगा 2019 जनवरी, कितना जनवरी है, 6 जनवरी है ना, यहाँ पे हम लिखेंगे जैन सिक्स, ठीक है। और देखो परचेज अकाउंट के साथ क्रेडिट कौन सा अकाउंट हुआ है, विकास का ना, तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, टू विकास अकाउंट। अमाउंट इसका कितना आएगा, तो यहाँ पर देख लो क्वेश्चन में तीन हजार दिया गया है, तो हम इधर लिख देंगे बच्चों तीन हजार, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरा अकाउंट इसमें कौन सा आया है, विकास का अकाउंट आया है ना, तो आपको आ जाना है विकास के अकाउंट में। और कौन से साइड आप जाएंगे, तो देखिएगा विकास का अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है। इसके लिए हम लोग क्रेडिट साइड में जाएंगे और यहाँ पर जाकर के पहले तो डेट डालेंगे, कितना, दो हज़ार उन्नीस, यहाँ पे लिखेंगे जैन सिक्स, ठीक है। और देखो विकास के साथ कौन सा अकाउंट यहाँ पे बच्चों डेबिट हुआ है, परचेज अकाउंट ना, तो हम यहाँ पर लिखेंगे बाय परचेज अकाउंट, ठीक है। और इसका अमाउंट कितना आएगा, तो कितना अमाउंट था, तीन हजार, तो यहाँ पर हमने लिख दिया बच्चों तीन हजार, ठीक है। तो ये भी हमने कर लिया, सिंपल है ना। फिर चलते हैं आगे, अगला देखो बच्चों ट्रांजेक्शन यहाँ पे नौ तारीख का क्या दिया गया है कि sold goods to Bhushan rupees two thousand four hundred, यानी कि हमने क्या किया, भूषण को सामान बेचा, ठीक है। और कितने का बेचा, दो हज़ार चार सौ रुपये का। तो अगर हम लोग सामान बेचते हैं और ये हमने कैसे सोल्ड किया है, तो क्रेडिट पे सोल्ड किया है, ठीक है। तो आप सोचेंगे कि मुझे कैसे पता चला, तो देखो बच्चों यहाँ पे कुछ ऐसे क्लियरली बोला नहीं कि हमने क्रेडिट पे या फिर कैश पे बेचा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ना भूषण का नाम दिया गया है, इससे आपको समझ आना चाहिए कि हमने गुड्स बेचा तो सही, लेकिन कैसे, क्रेडिट पे, ठीक है। तो जब भी हम लोग गुड्स को क्रेडिट पे बेचते हैं तो उसकी जनरल एंट्री क्या होती है, याद है ना आप लोगों को, सेल्स अकाउंट क्या होता है, क्रेडिट होता है। और अगर सेल्स अकाउंट क्रेडिट हुआ तो डेबिट क्या होगा, भूषण का अकाउंट डेबिट हो जाएगा। यानी कि इसकी जनरल एंट्री क्या होगी, ध्यान से देखो इधर, भूषण का जो अकाउंट है ना, कितने तारीख का है ये भी मैं लिखते जाती हूँ साथ साथ में, और नौ तारीख का है ना, जी हाँ नौ तारीख, ठीक है। जो भूषण का अकाउंट है ये हो जाएगा डेबिट और क्रेडिट क्या होगा, तो जो सेल्स अकाउंट है ना ये हो जाएगा क्रेडिट, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं। तो यहाँ पे देखो दो अकाउंट्स आए हैं, भूषण और ये सेल्स। तो आपको करना क्या है, भूषण के अकाउंट में जाना है और कौन से साइड आप लोग जाएंगे तो डेबिट, देखो यहाँ पे भूषण का अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और क्या लिखना है आपको बताती हूँ। देखो बच्चों क्या मैं इसको मिटा दूँ, आप लोग वर्किंग नोट मेरे साथ साथ करते जाइए, वर्किंग नोट ही नहीं पूरा आप मेरे साथ साथ करते जाओ तभी आप अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। चलो अब तो मैं इसको मिटा ही देती हूँ।
क्या करेंगे, यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, 2019 और कितना तारीख, 9 तारीख आएगा, जैन 9, ठीक है। क्या लिखेंगे देखो, इसके साथ कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, सेल्स अकाउंट ना, तो यहाँ पे हमें लिखना है टू सेल्स अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, तो देखो क्वेश्चन में अमाउंट कितना दिया है, 2400, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिख देंगे बच्चों, 2400, ठीक है। फिर दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा आया है, सेल्स अकाउंट आया ना, तो आपको सेल्स अकाउंट में जाना है और कौन सा साइड, देखो यहाँ पे सेल्स अकाउंट क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है, यानी कि आपको क्रेडिट साइड में जाना है और फिर से यहाँ पर डेट डालिएगा 2019 जैन 9, ठीक है, 9 तारीख है ना। तो देखो यहाँ पर सेल्स अकाउंट के साथ डेबिट कौन सा अकाउंट हुआ है, भूषण का अकाउंट, तो आपको यहाँ पे लिखना है बाय भूषण अकाउंट और अमाउंट कितना लिखेंगे, तो बताया था ना आपको 2400, तो यहाँ पर हमने लिख दिया बच्चों 2400, ठीक है, समझ गए। तो ये भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब चलते हैं आगे। अगला यहाँ पे देखो 12 तारीख का ट्रांजेक्शन क्या दिया है कि paid to Vikas on account rupees one thousand six hundred, यानी कि हमने क्या किया, विकास को एक हज़ार छः सौ रुपये दिया, ठीक है। विकास पहले हमारा क्या था, क्रेडिटर था, क्योंकि उसके पास से हमने सामान खरीदा था और वो कैसे खरीदा, खरीदा था हमने क्रेडिट पे, ठीक है। तो इसके लिए हमने उसको, अ, इतना अमाउंट पे किया। तो जब भी आप अमाउंट पे करेंगे तो बताइए यहाँ पे दो इफेक्ट कौन-कौन से होंगे। तो पहला तो आपके पास से कैश जाएगा और दूसरा जो हमारा क्रेडिटर है, क्रेडिटर मतलब लाइबिलिटी, ठीक है, तो जो हमारा लाइबिलिटी है वो कम हो जाएगा। तो इसकी एंट्री क्या होगी सोचिए ज़रा। तो चलो आपको बताती हूँ 12 तारीख का। पहला तो ये होगा कि हमारे पास से कैश जाएगा। कैश क्या होता है, असेट होता है, और जब भी असेट कम होता है तो उसको क्रेडिट देने का, यानी कि ये जो कैश अकाउंट है ना, टू कैश अकाउंट, इसे हम लोग क्रेडिट दे देंगे। फिर डेबिट किसको देना होगा, तो विकास पहले हमारा क्या था बच्चों, क्रेडिटर, क्रेडिटर कम हुआ तो डेबिट देने का, बताया था ना मैंने आपको। तो यहाँ पे लिखेंगे विकास अकाउंट, समझे, Vikas account debit to cash account, बराबर। तो यहाँ पे दो अकाउंट्स कौन कौन से आए, एक तो विकास, दूसरा कैश। तो पहले आपको ये विकास वाला कर देना है। तो विकास अकाउंट कहाँ पर है, ये रहा है ना। तो डेबिट में जाओगे कि क्रेडिट में जाओगे, तो विकास अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना। तो आपको डेबिट साइड में जाना है और यहाँ पे डालना है 2019 और कितना तारीख, तो 12 तारीख, यहाँ पे लिखेंगे जैन 12, ठीक है। क्या लिखोगे, तो देखो विकास के साथ कौन सा अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, कैश अकाउंट, तो हम इधर लिखेंगे टू कैश अकाउंट। और अमाउंट कितना आएगा, तो कितना अमाउंट हमने पे किया, 1600। एक मिनट रुकिए, Vikas paid to Vikas on account rupees, हाँ ठीक है, 1600, ठीक, ये हो गया। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा आया बच्चों, कैश अकाउंट आया ना, तो कैश अकाउंट कहाँ पर है, ये रहा, राइट। तो आपको कैश अकाउंट में आना है, कौन सा साइड आना है, तो देखो कैश अकाउंट क्या हुआ है, क्रेडिट हुआ है ना, तो आपको क्रेडिट साइड में आना है। यहाँ पे लिखिए 2019 जैन 12 और क्या लिखोगे, इसके साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, विकास का, तो हम इधर लिखेंगे बाय विकास अकाउंट।
इसका अमाउंट कितना लिखोगे? तो एक हज़ार छः सौ, हम इधर लिख देते हैं एक हज़ार छः सौ, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला ट्रांजेक्शन देखो बच्चों 19 तारीख का, इसमें क्या दिया है कि received on account from Bhushan rupees one thousand, यानी कि हमने क्या किया, भूषण के पास से एक हज़ार रुपये रिसीव किया, ठीक है। अच्छा भूषण हमारा क्या था, भूषण हमारा था डेटर, क्योंकि हमने उसको सामान बेचा था, ठीक है। तो उसके पास से हमारे पास पैसा आ रहा है, तो जब भी आपके पास कैश आता है तो यानी आपका असेट बढ़ता है, राइट। तो कैश अकाउंट को हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। देखिएगा इसकी जनरल एंट्री क्या होगी, आपको बताती हूँ, सुनिए। मिटा दूँ ना इसको, चलो मिटाई देती हूँ, फिर यहाँ पे आपको अगला वाला बताती हूँ। उन्नीस तारीख का क्या बताया था मैंने आपको, कैश अकाउंट को यहाँ पे हम लोग कर देंगे डेबिट, क्योंकि हमारे पास पैसा आ रहा है, राइट। और ये पैसा हमें दे कौन रहा है, भूषण दे रहे हैं, तो यहाँ पे इनके अकाउंट को हम लोग कर देंगे क्रेडिट, ठीक है। और भूषण हमारे क्या थे, डेटर थे ना, बोलो भूषण क्या थे, डेटर। और डेटर मतलब डेटर यानी असेट्स, ठीक है। और जब भी हमारा असेट्स कम होता है तो हमें उसे क्रेडिट ही करना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं। आप सोचेंगे कि असेट्स हमारा कम कैसे हुआ, तो सुनो ध्यान से। पहले हमने जो भूषण को सामान बेचा था वो कितने का बेचा था, तो दो हज़ार चार सौ रुपये का, ठीक है। तो दो हज़ार चार सौ से ये हमारे क्या थे, डेटर थे, राइट। अब हमें अगर ये पैसा दे रहे हैं एक हज़ार रुपये, यानी कि जो हमारा डेटर नाम का असेट है वो कम हो गया ना। देखो अब कितना पैसा बाकी रह जाएगा, मतलब अगर उन्होंने एक हज़ार रुपये दे दिए तो अब वो कितने से हमारे डेटर रहेंगे, तो इतने से हमारे डेटर रहेंगे, इतने से एक हज़ार चार सौ से, ठीक है। तो पहले आपका असेट इतना था लेकिन इतना हो गया, यानी कम हो रहा है, इसके लिए हम इसको आ, क्या देंगे, क्रेडिट देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से दो अकाउंट्स आए हैं, पहला तो कैश अकाउंट आया है, दूसरा भूषण का अकाउंट आया है। तो पहले हम लोग कैश वाला कर लेते हैं। तो आपको जाना है कैश अकाउंट में, डेबिट में जाओगे कि क्रेडिट में जाओगे, तो कैश अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और फिर यहाँ पे डालिएगा उन्नीस तारीख, ठीक है। तो देखो कैश के साथ यहाँ पे कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, भूषण का, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू भूषण अकाउंट। और अमाउंट कितना आएगा बच्चों, कितना अमाउंट हम रिसीव कर रहे हैं, एक हज़ार ना, तो हम इधर लिख देंगे एक हज़ार, ठीक है। इतना ही है ना, एक बार देख लेते हैं, जी हाँ, ठीक है। और दूसरा अकाउंट यहाँ पे क्या है, भूषण का अकाउंट आया, तो भूषण के अकाउंट में आइएगा डेबिट की क्रेडिट। तो देखो इनका अकाउंट जो है वो डेबिट हुआ है, क्रेडिट क्रेडिट हुआ है ना, इसके लिए आपको क्रेडिट साइड में आना है और यहाँ पे डेट डालिएगा पहले तो दो हज़ार उन्नीस और जैन कितना तारीख, नाइनटीन है ना, तो यहाँ पे हम डाल देंगे नाइनटीन जैन, जे ए एन, और यहाँ पे आ जाएगा नाइनटीन, ठीक है। क्या लिखोगे देखो, इसके साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, कैश अकाउंट ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे बाय कैश अकाउंट।
कितने से हुआ है? एक हज़ार से। तो यहाँ पर आपको लिखना है बच्चों एक हज़ार, ठीक है, क्लियर। तो इस ट्रांजैक्शन के लिए भी मतलब हमने पोस्टिंग कर ली है। आगे चलते हैं, पच्चीस तारीख का देखिएगा, पच्चीस तारीख का ट्रांजैक्शन, वहाँ पे क्या लिखा है कि कैश परचेज, यानी कि हमने गुड्स खरीदा और कैसे खरीदा है, कैश में खरीदा है। तो जब भी हम लोग गुड्स को खरीदते हैं कैश में तो उसकी एंट्री क्या होती है, याद है आप लोगों को? पहला तो परचेज हमारा एक्सपेंस है, यानी कि परचेज अकाउंट को डेबिट करेंगे और दूसरा हमारे पास से पैसा जाएगा तो कैश अकाउंट को हम लोग क्रेडिट करेंगे। मतलब यहाँ पर देखो एंट्री क्या बनेगी, आपको बताती हूँ, देखिएगा ध्यान से। कितना तारीख है, पच्चीस, तो क्या लिखेंगे, परचेज अकाउंट को हमें करना होगा डेबिट और कैश अकाउंट को हमें करना होगा क्रेडिट, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से दो अकाउंट्स आए हैं, परचेज और कैश। तो अभी ये परचेज वाला पहले कर लेते हैं। तो परचेज अकाउंट में आ जाइए आप लोग, डेबिट में कि क्रेडिट में। तो देखो परचेज अकाउंट क्या हुआ है, डेबिट ना, तो आपको आ जाना है डेबिट साइड में और यहाँ पे डाल दीजिए डेट कितना, पच्चीस तारीख, ठीक है, पच्चीस ही है ना, जी हाँ, बराबर। और देखो परचेज के साथ यहाँ पे कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, कैश ना, तो यहाँ पर देखिए हम लोग क्या लिखेंगे, टू कैश अकाउंट, थोड़ा नीचे लिखते हैं इसके सामने, टू कैश अकाउंट, ठीक है। अमाउंट कितना लिखोगे, तो देखो यहाँ पे अमाउंट कितना दिया है, तीन हज़ार छः सौ, तो हम इधर लिख देंगे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, बराबर। और यहाँ पे दूसरा अकाउंट कौन सा है, कैश अकाउंट आया ना, तो आपको कैश अकाउंट में आ जाना है। डेबिट में जाओगे कि क्रेडिट में जाओगे, तो आप डेबिट में, डेबिट में नहीं क्रेडिट में जाइएगा, क्योंकि कैश अकाउंट यहाँ पे क्रेडिट हुआ है। तो हम इधर लिखते हैं पच्चीस तारीख, है ना, और यहाँ पे हम क्या लिखेंगे बताइए, तो इसके साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, परचेस अकाउंट, तो इसीलिए हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, बाय परचेस अकाउंट। अमाउंट कितना आएगा, तीन हज़ार छः सौ, ये लीजिए हमने लिख दिया, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे देख लो बच्चों, अगला तीस तारीख का ट्रांजैक्शन क्या दिया है, कैश सेल्स, यानी कि हमने यहाँ पे गुड्स को बेचा है और कैसे बेचा है, तो कैश में बेचा है, ठीक है। तो जब भी आप लोग गुड्स को कैश में बेचते हैं तो उसकी एंट्री क्या होती है, याद कीजिए। तो देखिए आपको बताती हूँ, अगर हम कैश में गुड्स को बेच रहे हैं तो कैश हमारे पास आएगा, यानी कैश अकाउंट को हमें करना होगा डेबिट, ठीक है। फिर हम क्रेडिट किसको करेंगे, तो जो सेल्स अकाउंट है इसे हमें क्रेडिट करना होगा। क्यों? क्योंकि सेल्स हमारे लिए क्या होता है, इनकम होता है, राइट। तो यहाँ पे कौन कौन से दो अकाउंट्स आए हैं, कैश और सेल्स। तो पहले हम लोग कैश वाला करते हैं, तो कैश अकाउंट में आप लोग आ जाइए और किधर जाएंगे, डेबिट की क्रेडिट। तो देखो कैश अकाउंट यहाँ पे क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में जाना है और यहाँ पे डालिएगा तीस तारीख और फिर क्या लिखेंगे, देखो इसके साथ कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, सेल्स अकाउंट ना, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, टू सेल्स अकाउंट, ठीक है। और अमाउंट कितना आएगा, तो कितने का सामान बेचा, पाँच हज़ार का, तो यहाँ पर आपको लिख देना है बच्चों फाइव थाउजेंड, ठीक है। दूसरा अकाउंट यहाँ पे कौन सा है, सेल्स अकाउंट, तो सेल्स अकाउंट में आपको जाना है, कहाँ है ये, ठीक है। डेबिट जाओगे कि क्रेडिट जाओगे, तो सेल्स अकाउंट यहाँ पर क्या हुआ है बच्चों, क्रेडिट, यानी कि क्रेडिट साइड में आपको जाना है और यहाँ पे डालिएगा तीस, तीस तारीख है ना, जी हाँ।
देखो इसके साथ कौन सा अकाउंट डेबिट हुआ है, कैश अकाउंट। तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, बाई कैश अकाउंट। अमाउंट कितना है, कितना था, पाँच हज़ार। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे पाँच हज़ार। ठीक है, समझ पा रहे हैं कि नहीं आप लोग? चलिए आगे बढ़ते हैं। लास्ट वाला देख लीजिए बच्चों, इकतीस तारीख का, वहां पे लिखा हुआ है paid wages rupees four hundred, यानी कि हमने वेजेस पे किया। ठीक है, तो जब भी आप लोग वेजेस पे करते हो तो उसकी एंट्री क्या होती है, सोचिए। वेजेस हमारा क्या होता है, एक्सपेंस होता है, यानी कि वेजेस अकाउंट को हम लोग करने वाले हैं डेबिट, और इसका दूसरा इफेक्ट क्या होगा, हमारे पास से पैसा जाएगा, यानी कि कैश अकाउंट को हमें करना होगा क्रेडिट। पता है ना आप लोगों को, देखो पैसा गया यानी कि कैश नाम का जो असेट्स है वो हमारे बिजनेस में से गया, मतलब वो कम हुआ, यानी कैश अकाउंट को हमें क्रेडिट करना होगा। तो देखो इसकी एंट्री क्या बनेगी आपको बताती हूँ, ऐसे करके बनेगा, इसको मिटा दूँ, वेजेस अकाउंट डेबिट। एक बात बताऊं आप लोगों को, देखो मुझे आपको समझाना है, इसके लिए मैं आपको एक एक चीज़ करके बता रही हूँ, लेकिन जब आप अपने मतलब एग्जाम में करने बैठेंगे ना तो आपको खुद से ही करना रहेगा। एक बार अगर आप समझ गए ना, आप बहुत जल्दी मतलब बहुत फटाफट करेंगे। ठीक है, जल्दी जल्दी आप लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन को। तो देखिए इकतीस तारीख को क्या हुआ, वेजेस अकाउंट को हमें करना होगा डेबिट, और हमारे पास से पैसा गया, यानी कि कैश अकाउंट को कर दीजिए क्रेडिट टू कैश अकाउंट। तो यहाँ पे दो अकाउंट्स कौन कौन से आए हैं, वेजेस और दूसरा आया है कैश अकाउंट। तो वेजेस अकाउंट वाला पहले कर लेते हैं। वेजेस अकाउंट में आ जाइए, किधर, डेबिट की क्रेडिट। तो देखो यहाँ पे ये क्या हुआ है, डेबिट हुआ है ना, तो आपको डेबिट साइड में आना है। पहले तो यहाँ पे डेट डालिएगा दो हज़ार उन्नीस जैन थर्टी फर्स्ट, ठीक है। और क्या लिखोगे, इसके साथ कौन सा अकाउंट क्रेडिट हुआ है, कैश ना, तो यहाँ पे हम लिख देंगे टू कैश अकाउंट, ठीक है। और इसका अमाउंट कितना आएगा बच्चों, चार सौ। तो यहाँ पर हमने लिख दिया चार सौ। और दूसरा अकाउंट कौन सा आया है, कैश अकाउंट आया ना, तो आपको कैश अकाउंट में जाना है, डेबिट की क्रेडिट। तो ये क्या हुआ है, क्रेडिट, यानी कि क्रेडिट साइड में आइएगा और यहाँ पर लिखिएगा थर्टी फर्स्ट। फिर हम क्या लिखेंगे, बाई वेजेस अकाउंट, है ना, वेरी सिंपल। देखो इधर वेजेस है ना, इसके लिए हम लोग वेजेस लिखेंगे। बोलो अमाउंट कितना आएगा, तो कितना दिया था चार सौ, हम यहाँ पर लिख देंगे फोर हंड्रेड, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो सभी ट्रांजैक्शंस के लिए हमने यहाँ पे मतलब आ, क्या किया, लेजर अकाउंट में हमने पोस्टिंग कर दी है, है ना। तो देखा आप लोगों ने, हमने ये तो कर लिया, अभी हमें क्या करना होगा, इसका टोटल करना होगा, ठीक है। यानी सभी अकाउंट्स को हमें क्लोज भी तो करना होगा, ऐसे खोल करके नहीं चलेगा, बंद करो अभी अकाउंट्स को। तो चलिए करते हैं। सबसे पहले ये कैश अकाउंट को हम लोग क्लोज करेंगे। तो कैसे होगा बच्चों, आपको क्या करना होगा ना, दोनों साइड के अमाउंट को टोटल करना होगा, ठीक है। और जिधर का भी ज़्यादा होगा वही अमाउंट हम लोग दोनों साइड में लिखेंगे। तो चलिए करते हैं। देखो ये कितना है, दस हज़ार, एक हज़ार और ये पाँच हज़ार, यानी ये कितना हो गया सोलह हज़ार। और अगर मैं ये करूँ तो ये तो कम ही आने वाला है, यानी कि सोलह हज़ार जो अमाउंट है वो हमें दोनों साइड में लिखना पड़ेगा। तो चलिए इधर हम लोग लिख देते हैं सोलह हज़ार, ध्यान से देखना, यहाँ पर हम लिख देते हैं बच्चों सोलह हज़ार, ठीक है। और इधर भी हमें लिखना होगा सोलह हज़ार, ठीक, बराबर। अच्छा इसका टोटल कितना आ रहा है, चलो एक बार देख लेते हैं। तो एक हज़ार छः सौ और ये तीन हज़ार छः सौ, रुको मैं बताती हूँ। देखो तीन हज़ार छः सौ और ये चार सौ, चार हज़ार हो जाएगा, चार हज़ार और एक हज़ार छः सौ यानी पाँच हज़ार छः सौ। देखो इसका टोटल आता है बच्चों पाँच हज़ार छः सौ और इसका टोटल कितना आया सोलह हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पे कितना अमाउंट कम पड़ रहा है, यानी कि यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, अगर हम इसमें मतलब कितना अमाउंट जोड़ेंगे ये सोलह हज़ार पूरा हो जाए, तो क्या करना होगा, ये जो भी आया है ना इसमें से मतलब सोलह हज़ार में से इसको माइनस कर दो। चलो माइनस करते हैं, तो ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो, दस में से छः गया तो चार, पाँच में से पाँच गया तो ज़ीरो, यानी कि दस हज़ार चार सौ रुपये और हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे जोड़ना पड़ेगा, है ना। तो अभी यहाँ पे हम लोग इकतीस तारीख डालेंगे, याद रखना इकतीस ही आएगा लास्ट वाला, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे बाय बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक है। जिधर अमाउंट कम पड़ता है ना बच्चों, उधर ही क्या करने का, ये कैरिड डाउन वाला अमाउंट लिखने का। बोलो कितना अमाउंट कम पड़ रहा था, दस हज़ार चार सौ, तो ये लीजिए आपको यहाँ पे लिख देना है दस दस हज़ार चार सौ, ठीक है। ये है आपका बच्चों बैलेंसिंग फिगर, यानी कि डिफरेंस है, समझे। अब इसे हमें क्या करना होगा, ट्रांसफर करना होगा, किधर, तो अगले महीने के लिए, ठीक है। तो देखो जैन के बाद क्या आता है बच्चों, फैब आता है ना, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, फैब वन, और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉड डाउन। बोलो कितना बैलेंस ब्रॉड डाउन होगा, तो जितना कैरिड डाउन हुआ था ना उतना ही ब्रॉड डाउन होगा। बोलो कितना था, दस हज़ार चार सौ, तो हम इधर लिख देंगे दस हज़ार चार सौ। दिख रहा है ना आपको, ये है टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड, ध्यान से देखोगे ना दिखेगा, दस हज़ार और ये हो गया चार सौ, ठीक, क्लियर। तो आप लोग देख सकते हो हमने यहाँ पे ये जो कैश अकाउंट दिया गया था इसको हमने क्लोज कर दिया है, है ना। तो यहाँ पे कैश अकाउंट का काम हो चुका है खत्म। अब हम बढ़ चलते हैं आगे और किसको अभी क्लोज करेंगे, तो ये कैपिटल अकाउंट को। इधर है बच्चों आपका टेन थाउजेंड और इधर तो कुछ भी नहीं है, यानी कि हम लोग क्या करेंगे, ये जो टेन थाउजेंड वाला अमाउंट है ना इसे हम दोनों साइड में लिख देंगे। तो चलिए लिख देते हैं, इधर भी आएगा टेन थाउजेंड और उधर भी आएगा टेन थाउजेंड, यानी कि दस हज़ार इधर लिख दो और इसके सामने ही इधर लिखना दस हज़ार, ठीक है। देखो इधर बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, तो पूरा ही अमाउंट कम पड़ रहा है ना, तो टेन थाउजेंड यहाँ पर आ जाएगा। क्या लिखेंगे हम लोग, दो हज़ार उन्नीस, और डेट कौन सा डालेंगे, जैन थर्टी फर्स्ट, ओके। और यहाँ पर क्या आएगा, तो बताया था ना टू बैलेंस कैरिड डाउन, ये है आपका बैलेंसिंग फिगर। बोलो कितना, दस हज़ार, तो हम इधर लिख देंगे बच्चों दस हज़ार, ठीक है। ये है बैलेंसिंग फिगर और इसे अभी हमें नेक्स्ट मंथ के लिए ट्रांसफ़र करना होगा, मतलब इधर हम लिखेंगे फैब वन, बराबर, और क्या लिखेंगे इधर, बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, बोलो कितना आएगा? टेन थाउजेंड आएगा, तो हम इधर लिख देते हैं टेन थाउजेंड, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो हमने ये जो कैपिटल अकाउंट दिया गया था इसको भी क्लोज कर लिया है। और अब बारी है किसकी, तो ये परचेज अकाउंट की बारी है। चलिए इसको भी फटाक से कर लेते हैं। तो इसमें भी देखो बच्चों डेबिट साइड में ही आपका अमाउंट दिया गया है, बाकी इधर तो कुछ है ही नहीं, है ना। तो कैसे होगा, टोटल करते हैं तीन हज़ार और ये तीन हज़ार छः सौ, मतलब दोनों मिलाकर के आ जाएगा यहाँ पर तीन तीन छः और ये छः हज़ार छः सौ आ जाएगा, ठीक है। और ये जो छः हज़ार छः सौ है ना, इसे हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे छः हज़ार छः सौ, बराबर। तो देखो बच्चों यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर किधर आएगा, इधर आएगा ना, क्योंकि इधर देखो डेबिट बैलेंस ज़्यादा है, क्रेडिट में तो कुछ है ही नहीं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है दो हज़ार उन्नीस और फिर यहाँ पर लिखोगे जैन थर्टी फर्स्ट, जे ए एन, और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी फर्स्ट। दिख रहा है ना आपको, क्या लिखेंगे हम लोग, बाय बैलेंस कैरिड डाउन। कितना अमाउंट लिखोगे, पूरा के पूरा अमाउंट हमें लिखना पड़ेगा क्योंकि इधर कुछ है ही नहीं, यानी कि छः हज़ार छः सौ। तो ये आया आपका बैलेंसिंग फिगर। अब इसे हमें ट्रांसफ़र करना पड़ेगा, बताया था ना मैंने आपको क्रॉस में होता है, जैसे ये इधर था तो इधर किया, अगर ये इधर है तो इधर करो। बोलो यहाँ पे डेट कौन सा आएगा, तो फैब वन है ना, क्या लिखेंगे, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। कितना अमाउंट आएगा, तो छः हज़ार छः सौ, समझे। आगे चलते हैं, ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया, देख लो बस इतना ही करना था। अभी आगे बढ़ जाते हैं, विकास के अकाउंट को हम लोग क्लोज करते हैं। तो देखिए दोनों साइड का हमें टोटल करना होगा, जिसका ज़्यादा होगा वही अमाउंट हम दोनों साइड में लिखेंगे, ठीक है। तो कौन सा वाला ज़्यादा है, तीन हज़ार ज़्यादा है कि एक हज़ार छः सौ, यही ज़्यादा है, तो इससे हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे। चलिए यहाँ पे भी हम लिख देते हैं तीन हज़ार, बराबर। देखो बच्चों कम किधर पड़ रहा है, इधर की इधर, किधर, इधर कम पड़ रहा है ना, कितना कम पड़ रहा है, तो तीन हज़ार में से एक हज़ार छः सौ को माइनस कर दो, तीन हज़ार माइनस एक हज़ार छः सौ करो, ज़ीरो ज़ीरो और यहाँ पे चार, यहाँ पे यानी कि एक हज़ार चार सौ रुपये कम पड़ रहे हैं, मतलब यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर कितना आएगा, वन थाउजेंड फोर हंड्रेड, ठीक है। ये है आपका बैलेंसिंग फिगर, ये वन है, ठीक। और इधर हम लोग क्या लिखेंगे, कितना तारीख डालेंगे, तो जैन इकतीस, यहाँ पे लिखेंगे टू बैलेंस कैरिड डाउन, ठीक है ना। और फिर इसे हम लोग इधर नेक्स्ट मंथ में लेकर के जाएंगे, तो क्या लिखेंगे, फैब वन, और यहाँ पर आ जाएगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन।
कितना? एक हज़ार चार सौ। तो ये लीजिए हमने इधर लिख दिया एक हज़ार चार सौ, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं, ये तो हमने कर दिया, अब इसकी बारी है। तो यहाँ पर भी हमें जो अमाउंट ज़्यादा रहेगा वो हमें लिखना पड़ेगा। तो कौन सा वाला अमाउंट ज़्यादा है, सामने से दिख रहा है यही वाला ज़्यादा है, ये वाला, ठीक है। तो चलो लिख देते हैं इधर। टोटल इसका कितना आएगा, तो पाँच हज़ार और ये दो हज़ार चार सौ यानी कि सात हज़ार चार सौ आ जाएगा, बराबर। तो सात हज़ार चार सौ हमें ना दोनों साइड में लिखना होगा। देखो यहाँ पर इसके सामने ही कर कीजिएगा, ठीक है। आपकी नोटबुक में तो लाइन बनी रहती है तो उसका ज़्यादा चिंता नहीं है। देखो सात हज़ार चार सौ, तो यहाँ पे बैलेंसिंग फिगर भी कितना आएगा, उतना ही आएगा, क्योंकि इस साइड तो कुछ है ही नहीं है ना। जब कुछ नहीं है तो पूरा के पूरा अमाउंट हमें इधर लिखना ही पड़ेगा। तो हम इधर लिख देते हैं बच्चों सात हज़ार चार सौ, है ना। और फिर यहाँ पे डेट डाल देते हैं दो हज़ार उन्नीस और इधर क्या लिखेंगे, जैन थर्टी फर्स्ट, ठीक है। और क्या लिखोगे, to balance carry down. Next इसका क्रॉस करो, इसको अब लेकर के आना है इधर, यहाँ से इसको इधर लाना और यहाँ पे लिखना है आपको फैब वन, ठीक है। क्या लिखोगे, बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। बोलो अमाउंट कितना आएगा, सात हज़ार चार सौ। तो यहाँ पर हम लिखेंगे बच्चों सात हज़ार चार सौ, ठीक है, समझ गए। तो ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया, बस इतना ही करना था। अब यहाँ पर आ जाइए और इधर देख लीजिए दोनों में से किसका अमाउंट ज़्यादा है, ये ज़्यादा है कि ये ज़्यादा है, आप बोलेंगे ये ज़्यादा है। तो इसे ही दोनों साइड में लिख देते हैं हम लोग दो हज़ार चार सौ, इधर भी और यहाँ पर भी। तो यहाँ पर देखो बच्चों बैलेंस कैरी डाउन कितना आएगा, तो कितना अमाउंट कम पड़ रहा है। अगर मैं दो हज़ार चार सौ में से एक हज़ार को माइनस कर दूँ तो यहाँ पे आ जाएगा एक हज़ार चार सौ, मतलब इतना अमाउंट कम पड़ रहा है, ठीक है। तो हम इधर क्या लिखेंगे, देखो यहाँ पे जैन थर्टी फर्स्ट आ जाएगा, यहाँ पे लिखेंगे बाय बैलेंस कैरी डाउन, ठीक है। ये आ गया एक हज़ार चार सौ। अब इसे ट्रांसफर कर दीजिए यहाँ पर इस साइड, तो क्या लिखेंगे फैब वन, फिर और टू बैलेंस ब्रॉट डाउन, कितना आएगा, तो एक हज़ार चार सौ, ठीक है ना। तो ये अकाउंट भी हमने क्लोज कर दिया। अब इसकी बारी है वेजेस अकाउंट की, तो चलिए देखते हैं किधर का टोटल ज़्यादा है, तो इधर का ही ज़्यादा होगा, तो इसे हम लोग दोनों साइड में लिख देंगे चार सौ, और इस साइड भी क्या आ जाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे आ जाएगा चार सौ, ठीक है। फिर क्या करेंगे, तो देखो इधर ही कम पड़ रहा है ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे दो हज़ार उन्नीस और जैन थर्टी फर्स्ट, क्या लिखेंगे? By balance carried down. Amount कितना आएगा? 400, यानी कि यहाँ पर देखो बैलेंसिंग फिगर कितना आया बच्चों, 400 आ गया। अब इसे लेकर के आ जाइए यहाँ पर, तो क्या लिखेंगे? Feb one to balance brought down, amount कितना आएगा? तो 400। यहाँ पर देखिए हमने लिख दिया बच्चों 400, ठीक है। तो ये अकाउंट भी आपका क्लोज हो चुका है, आप लोग देख सकते हो हमने सारे लेजर अकाउंट्स को क्लोज कर दिया है। यहाँ पर देखो बैलेंसिंग फिगर कितना आया, 10,400, इधर कितना आया बच्चों 10,000, ठीक है। और फिर इधर कितना आया, कहाँ गया, हाँ इधर देखो 6,600, ठीक है ना। फिर आगे भी आप लोग वैसे करके देख सकते हैं, सब कुछ यहाँ पर मैंने आपको बता ही दिया है। 1400 इधर आया, इधर इतना आया, इसमें देखो ये आया है ना, और यहाँ पर बैलेंसिंग फिगर कितना आया है 400, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको क्या करना है, लेजर अकाउंट बनाना है। देखो कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन में दिया रह सकता है, जैसे ट्रांजैक्शन दिया गया है और देखो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना, पहले उसको पढ़ने का कि आपसे पूछा क्या है। अगर आपसे बोला रहता कि आप जर्नल एंट्री भी पास कीजिए और लेजर भी बनाइए, तो आप क्या करते हैं, पहले आप अच्छे से पूरा जर्नल एंट्री पास करते और उसका प्रॉपरली नरेशन वगैरह सब लिखते, जैसे हम लोग चैप्टर नंबर 3 में फॉर्मेट बना करके करते थे ना, वैसे आपको करना पड़ता और फिर जाके आप लेजर करते, ठीक है। यहाँ पर इस क्वेश्चन में इन्होंने क्या बोला था कि बस लेजर बनाइए, तो हमने यहाँ पे लेजर बना दिया और बाकी जो जर्नल था उसको वर्किंग नोट में किया, है ना। और जब भी आप वर्किंग नोट में करते हैं ना तो पूरा प्रॉपरली नरेशन वगैरह लिखने की जरूरत नहीं होती है, बस आप अपने समझने के लिए कर रहे हो, है ना। आप वो जर्नल एंट्री क्यों पास किए, क्यों पास किए, ताकि आपको समझ में आए कि लेजर में हमें पोस्टिंग कैसे करनी है, समझ रहे हो कि नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से कीजिएगा आप लोग भी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 3 होता है कंप्लीट। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर 4, ठीक है। समझाना ये क्वेश्चन मुझे आप जरूर कमेंट करके बताइए कि समझा कि नहीं, ओके। तो चलिए बच्चों चलते हैं, मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, ठीक है।